नमस्कार मित्रों, आप देख रहे हैं TV20 NEWS. मैं हूं आपके साथ अशोक वर्मा। सबसे पहले आपको ईद के पावन पर्व पर और भगवान परशुराम की जयंती पर हार्दिक शुभकामनाएं। अब रुख करते हैं खबरों की तरफ।
इस खबर के प्रायोजक हैं Purvanchal machinery agencies, Verma tower, Narauli, Tanishq के शोरूम के नीचे, AZAMGARH, जिसके प्रोपराइटर हैं अशोक कुमार वर्मा और मोबाइल नंबर है चौरानवे पंद्रह बीस सतहत्तर अट्ठाईस। यहाँ आपको मिलेगा प्लाईवुड, शटरिंग प्लाई, सनमाइका, दरवाजा, डोर स्क्रीन, हार्डवेयर, जेनसेट और मशीनरी पार्ट्स। तो देर फिर किस बात की, एक बार सेवा का मौका अवश्य दें।
ये खबर AZAMGARH से है, जहां AZAMGARH के जीयनपुर में बसपा से टिकट मिलते ही नेहाल मेहंदी का बड़ा बयान सामने आया। वहीं आपको बता दें, नगर पंचायत जीयनपुर से बसपा से नेहाल मेहंदी का टिकट लगभग फाइनल ही समझा जा रहा है। उन्होंने जनता से अपील किया है कि एक बार हमें सेवा का अवसर जरूर दें, मैं विकास की धारा बहा दूंगा। तो बड़ी खबर दिखा रहे हैं आपको TV20 NEWS पर, जहां जीयनपुर में बसपा से टिकट मिलते ही नेहाल मेहंदी ने मीडिया से बातचीत करते हुए जो कहा है वो आपको सुनाएंगे। उससे पहले आपको बता दें, नगर पंचायत जीयनपुर में बसपा से नेहाल मेहंदी का टिकट लगभग फाइनल हो गया है। उन्होंने जनता से अपील किया है कि इस बार हमें सेवा का अवसर जरूर दें, विकास की गंगा बहा देंगे। मीडिया से बातचीत करते हुए और क्या कुछ कहा नेहाल मेहंदी ने सुनिए।
के साथ।
आपका परिचय?
सर सबसे पहले परिचय।
नेहाल मेहदी।
ईद का आज महापर्व है,
आज तीस रोज़े समाप्त होने के बाद आज ईद का पर्व हम सब मना रहे हैं और मैं अपनी तरफ से पूरे संपूर्ण नगरवासियों को ईद की दिली मुबारकबाद देता हूँ।
आपका बसपा से टिकट फाइनल हो गया है, क्या कहना चाहते हैं जनता से?
जी, बहुजन समाज पार्टी ने मैं सबसे पहले मैं अपनी पार्टी की सुप्रीमो बहन मायावती जी का धन्यवाद देना चाहता हूँ और तमाम बहुजन समाज पार्टी के AZAMGARH मंडल के पदाधिकारी को मैं धन्यवाद देना चाहता हूं कि उन्होंने विश्वास जताते हुए इस बार नगर पंचायत चेयरमैन पद के प्रत्याशी के लिए मुझे बहुजन समाज पार्टी से प्रत्याशी घोषित किया है। और मैं यही चाहता हूं कि जीयनपुर में एक बदलाव आए और हम अपने मिशन के साथ, अपने विजन के साथ जनता के समक्ष जाएंगे, जनता को बताएंगे अपनी बातें और मुझे उम्मीद है कि जनता हमें समर्थन देगी और इस बार नगर पंचायत में एक परिवर्तन होगा।
पूर्व चेयरमैन के पुत्र आरोप लगा रहा है कि बसपा में पैसा देकर टिकट दिया जाता है, इस मुद्दे पर क्या कहना चाहते हैं?
अब देखिए, ये उनका निजी, इनकी, उनकी निजी सोच है और राजनीति में आरोप प्रत्यारोप तो चलता रहता है और ये इसके बारे में वही बेहतर बता सकते हैं।
आप अपनी जीत को किस तरीके से देख रहे हैं?
देखिए, जीत जनता, क्योंकि हम, मेरा जो मेन एम है, मिशन है, वो विकास, काम। और आज जनता काम चाहती है। आज जनता हिंदू, जनता को, नगरवासियों को हिंदू, मुसलमान, बड़ी जात, छोटी जात से मतलब नहीं है। जनता आज उब चुकी है, जनता प्रताड़ित रही है पूरे पाँच साल, जनता काम चाहती है। आज नगर की जो हालात है उसको देखते हुए नगर में, नगर की जनता बेहाल है। नगर की जनता सिर्फ एक काम करने वाले प्रत्याशी को चाहती है। और जो मैंने पिछले चार पाँच सालों में अपनी, अपने, अपनी हैसियत के मुताबिक मैं हर चीज़ में लगा रहा, हर मुद्दे को मैंने उजागर किया, जितना मुझसे मेरे बस की, बस में था वो मैंने करने की कोशिश किया, जनता के साथ साथ चला। तो जनता में एक बहुत अच्छा विश्वास है मेरे प्रति और मैं भी जो हूँ उसको, उस विश्वास पे खरा उतरने की कोशिश करूँगा। और नगर में ये बता दूँ कि एक कीर्तिमान स्थापित होने जा रहा है।